Hello, soft skills की शुरुआत हम शुरू कर रहे हैं खुद के साथ, माने सेल्फ अवेयरनेस और सेल्फ मैनेजमेंट। सेल्फ अवेयरनेस, आप सोचोगे ये क्या होता है, मैं तो खुद को जानता हूँ, मेरा सब मुझे मालूम है, नाम क्या है, काम क्या है, पता क्या है, कहाँ का हूँ, कहाँ जाना है। सही बात है, लेकिन अगर खुद को बहुत ठीक तरह से जानो तो खुद को मैनेज भी बहुत सुंदर करो, और खुद को मैनेज करना यही है पर्सनल कॉम्पिटेंस, सक्षम व्यक्ति। कोई कोई बंदे ऐसे आप भी जानते होंगे जो बड़े सुलझे हुए हैं, कोई भी काम अच्छा करते हैं, कठिनाई का सामना बहुत अच्छा करते हैं, सुख से चढ़ नहीं जाते कि मैं बहुत सुखी हूँ, और दुख से नीचे भी नहीं आते, ऐसे नहीं कि वो क्रश हो जाते हैं। लाइफ में बड़े धीरज के साथ, संयम के साथ, खुशी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगर उनके, उनको ऐसे आपने देखा है तो जानो कि वो बड़े सेल्फ अवेयर है और ख़ुद को बहुत अच्छा मैनेज करते हैं। इसमें एक सेंसिटिविटी भी होती है। सेल्फ अवेयरनेस और सेल्फ मैनेजमेंट में आप देखोगे कि सेंसिटिव होना, कि मैं जो कर रहा हूँ मैं क्यों कर रहा हूँ, किसके साथ मैं कैसे पेश आता हूँ, सोसाइटी में क्या हो रहा है, उसके पीछे वजह क्या है, बाकी लोग क्यों ऐसा करते हैं, उसकी वजह क्या हो सकती है, मैं इसके साथ क्या कर सकता हूँ। सो सेल्फ, सोसाइटी, इतना ही नहीं नेचर भी, नेचर ही तो हमारा आसपास होता है, सो उसके बारे में भी एक सेंसिटिविटी होती है। और ये सब जानकारी जब आप इस लर्निंग मॉड्यूल में लोगे तो ये भी जान जाओगे how to recognise strengths and weaknesses. आप में कमियां क्या है। देखिए इंसान है, कमियां तो होगी और सक्षमता भी होती, जो कैपेबिलिटीज़ होती है, क्षमताएं होती है, उसको हमें बढ़ाना है। और कुछ कमी तो होती है लेकिन वो है ही नहीं, ऐसे पेश आने के बजाय अगर हम आइडेंटिफाई करेंगे कि मैं किस चीज़ में कम हूँ तो मैं उस पर काम कर सकूँ, then I can work on my weaknesses. So my strengths and my weaknesses, मेरी सक्षम बाजू कौन सी है और मैं किस में और थोड़ी प्रगति कर सकती हूँ। अगर ये आप जानो तो ये बड़ा महत्वपूर्ण लर्निंग होगा आपके लिए। So self awareness and self management is a very important thing, और आप इसके साथ ही टॉपिक शुरू करोगे, बहुत सारा एक्सपीरियंशियल लर्निंग होगा। और जैसे मैंने कहा, आपके सेशन के बाद भी think about self awareness and self management. I hope you enjoy this session. Thank you.